दोस्तों किसी तरह की शारीरिक परेशानी हुने पर डॉक्टर पानी पीने की सलाह देते हैं दिन में कम से कम रोज 10 गिलास पानी पीना चाहिए इससे आपका डाइजिस्टिव सिस्टम, स्किन और बाल हेल्दी रहते हैं पानी शरीर से बेकार पदार्थ बहार निकालता है पानी के बिना हम अपने जीवन की कलतना भी नहीं कर सकते पानी हर तरीके से हमारे लिए फायदे मंद है लेकिन अगर हम गुनगुना पानी पीए तो हमारी सेहत के लिए और भी ज़्यादा लाबदायक होगा अधिकतर पेट की बीमारी दूशित पानी से होती है अगर पानी को गर्म कर फिर थंडा कर पिए तो पेट की अधिकांच बीमारियां दूर हो जाएंगी अगर भूख ना लगे तो एक गिलास गर्म पानी में एक नीमगु का रस और काली मिर्च नमक डाल कर पिए सौफ्ट प्रिंट की जगे गुंगुना पानी या नीमगु पानी पानी पिया करें आपका एनरजी लेवल बढ़ेगा और डाइजिस्टिव सिस्टम भी सही रहेगा रोजाना गर्म पानी पीने से ब्लड सकुलेशन तेज होता है पानी पीने से एसिड़िटी हती है क्योंकि पानी पेट साफ रखता है सुबह सुबह एक गिलास गुंगुना पानी कब्च को जड़ से खत्म कर देता है पानी जोडों को चिकना बनाता है और जोडों का दर्द भी कम करता है सर्दी जुकॉम में रोज गुंगुना पानी से पीने से आराम मिलता है कुछ लोग ज्यादा ही ठंडा पानी पीते हैं इससे गुर्दे खराब हो सकते हैं इसलिए ज्यादा ठंडा पानी न पीए अगर सकिन पर रैशल्स पर गए है या तवचा सिकुर रही है तो रोज सुबह गुंगुना पानी पीए अगर आप चाय या कॉफी ज्यादा पीते हैं तो उसकी जगे ग्रीन ती पीए इससे एनरजी मिलती है गुंगुना पानी पीने से आपकी स्कीन ग्लो करने लगेगी वजन कम करने के लिए ठंडे पानी की जगे गुंगुना गर्म पानी पीना फायदे मंद होता है दमा के मरीजों के लिए तला भुना खाने के बाद गर्म पानी पीना बहुत लाबदायक होता है सुबह उठने के बाद गरम या गुंदुने पानी में शेहद और नीम्बू डाल कर पिया करें इससे टॉक्सिक एलिमेंट शरीर से निकल जाते हैं और इम्यून सिस्टम भी सही रहता है अगर आपको हमेशा ठकान महसूस होती है तो सुबह की शुरुवात एक गिलास गुंदुने पानी से करें दिन भर तरुताजा महसूस करेंगे हमारी मानस्पेशियों का असी प्रतिशत भाग पानी से बना हुआ है इसलिए पानी पानी से मानस्पेशियों की एठन भी दूर होती है सुबह उठते ही एक गिलास गर्म पानी पीना अच्छा होता है इसे अपनी आदत में शामिल करें इससे पेच साफ रहता है पानी पीने से स्किन में रूखापन नहीं होता